कर दोस्तों मैं प्रीती आज आपके लिए ऐसा बिजनस आइडिया लेकर आई हूँ जिसको करके आप लाखों की कमाई कर सकते हैं आपने चीप्स, कुरकुरे, मसाले यह सब चीजे मार्केर से खरीदी होगी नमकीन हो गया चाय पत्ती होगी तो कभी आपने सोचे इनको पैक कैसी किया जाता है इनको पैक करने के लिए हमारे पास यह अलग अलग टाइप की पाउच फिकिंग मशीने हैं अगर आपको मसाले पैक करने हैं तो उसको पैक करने के लिए अलग से मशीन आएगी अगर आपको चीप्स, कुरकुरे पैक करने हैं तो उनके लिए अलग से मशीन आएगी आपके requirement के according कि आपको कितने gram का पाउस पेक करना है उसे साथ से हमारी company अलग-अलग type की machine की manufacturing करती है जैसे अगर आपको एक से 10 gram, 10 से 50 gram, 50 से 100 gram तका मसाला पेक करना है तो आप उसके लिए FFS machine खरीच सकते है अगर आपको चाय पती, बेसन, नमक, नमकीन ये सब चीजे पेक करना है और quantity का साइज है एक केजी तक तो आप यह हमारी weight filler machine करी सकते है जिसमें आप एक ग्राम से लेके एक केजी तक का पेक कर सकते है ये आपकी multi purple machine है जिसमें आप किसी में टाइप का snacks item अगर आपको nitrogen flushing system च आप compressor adjust करके आप chips कुरकुरे pack कर सकते है अगर आपको आपके product को nitrogen की need नहीं है तो आप nitrogen clamp बंद करके आप अपने other type के items like masala हो गया चाय पती हो गई या कुछ ओल दाले हो गई जैसे भी आपकी requirement है उसके coating आप इस machine को use कर सकते है ये हमारी machine है FFS machine जो एक 10 ग्राम से लेके 100 ग् अगर आप खडब मसाले पैख कर सकते हैं तो पिसे उवे पैक कर सकते हैं अब हमारी जो एक औब मशीन है इसका नाम ही Half Nources N음atic machine को उसमें को सीओना खवा का system रहता होगा इसमें आप chips फुल को Reet Kux किसी भी typeيع items आप Hub вечering जाए लीक आपको परणक्ट सकते हैं। इसमें आपको नाइट्र स्फ्रेंडर लगाना होता हैं। भी कोमप्रेसर अजर्स्ट करना होता है। आपके satisfaction के लिए आपका product और आपका role मंगाया जाता है तक कि आप satisfy हो जाए तभी आप यहां से machine लेके जाए इस machine के साथ आपको एक batch coding लगा के दिया जाता है जिसमें हमारा batch number, manufacturing date, expiry date, कितने gram का पाउच आप पेक कर रहे हैं यह सब चीजें यह batch coding machine बदाती है अब मैंने आपको machine के बारे में तो बता दिया अब customer का अगला question आता है कि अगर हम किसी type का पाउच पेक करते हैं अगर हमें अपने नाम की branding करानी है, trademark register कराना है तो उसके लिए हमें आगे कैसा procedure करना पड़ेगा आप एक बार यहां पे आए हम आपको हर तरह से guide करेंगे कि आ इसके बारे में मैं आपको complaint जाड़ करेंगे जब आप यहां विजिट करते हैं मैं आपको दूंगे और आपका registration भी करवा के दूंगी देखे अगर यह ऐसे इस type किसी भी type का आप कलर रोल बनाना चाहते हैं तो उसकी भी सुईदा यहां पे उपलब है अब बात आती है कि अई करते हो जाती है अगर आप मशीन भी यह हूं प्रश्य धेंगा प्रॉब्लम को रिजॉल कर सकते हैं अब बात आती है आप अपने बिजनस में कितना इंवेस्मेंट करेंगे मशीन जो मशीन का स्टार्टिंग मोडल है एफ इस मशीन जिसमें हम एक ग्राम से दस ग्राम तर पैक कर सकते हैं असी अजार से स्टार्ट हो जाता है जी हां 80,000 जाना पड़ेगा उसके कोर्डिंग मशीनों के रेख बढ़ते चले जाएंगे मिनिममम चोटा मोडल है हमारी कंपनी ने जो लॉंच किया हुआ है वह ऐसी अजार से स्टार्ट है अगर आप इन मशीनों की और अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिए भी प्रोवाइड कराती है अगर आप को टेशन मर आके बैंक से लोन कराना चाहते हैं तो वह स्वीदा भी आपको यहां से मिल जाएगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है लाइक शेयर कोमेंट कीजिए सब्स्प्राइब का बटन दमाना नहीं भूलिए मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में धन्यावाज